नमस्कार, One India Hindi में आपका स्वागत है, मैं हूँ राहुल पांडे पांच राजों में विधान सबा चुनाओ का एलान हो चुका है लेकिन क्या आपको पता है कि जिन विधायकों को आप यानि की जनता चुनती है उनकी सेलरी कितनी होती है और इन्हें कौन-कौन सी सुविधाय मिलती है ये जानकर आपको बेहद हैरानी होगी कि एक देश में रहकर भी विधायकों की अलग-अलग राजों में अलग-अलग सेलरी है इसे ऐसे समझे कि तेलंगना के विधायक को जहां हर महीने 2,50,000 रुपए सेलरी मिलती है तो वहीं त्रिपुरा के विधायक को सिर्फ 34,000 सेलरी मिलती है तो चलिए आसान भाषा में आपको सभी राजों के विधायकों की सेलरी के बारे में बताते है इस लिस्ट में सबसे उपर तेलंगना राज है यहां विधायकों को देश में सबसे ज्यादा सेलरी मिलती है 2,50,000 रुपए दूसरे नंबर पर महराश्ट राज जाता है यहां के विधायकों को 2,32,000 सेलरी मिलती है इसके बाद दिल्ली में विधायकों को 2,10,000 जम्मो कश्मीर में 1,60,000 उत्राखंड में 1,60,000 वहीं आंद्र प्रदेश के अगर बात की जाए तो यहां पर विधायकों को 1,30,000 हर महिने सेलरी मिलती है इसी तरह से हिमाचल प्रदेश में 1,25,000, राजस्थान में 1,25,000 वहीं गोवा के विधायकों को 1,70,000 उपए सेलरी हर महिने मिलती है हर्याना में विधायकों को हर महीने एक लाख पंद्रे हजार उपए सेलरी दी जाती है पंजाब में विधायकों को हर महीने एक लाख चौदे हजार सेलरी दी जाती है इसी तरह से बिहार के विधायकों को भी एक लाख चौदे हजार उपए हर महीने सेलरी मिलती है करनाटक के अगर बात करें तो यहां पर हर महीने विधायकों को सेलरी सिर्फ अठाउन हजार मिलती है इसी तरह से सिक्किम राज में भी विधायकों को अठाउन हजार ही सेलरी मिलती है हर महीने में 62,000 सेलरी मिलती है, मेघाले में 69,000 मिलती है, पुडू चेरी में 50,000 मिलती है, अरुनाचर प्रदेश में 49,000 मिलती है, और मिजोरम के अगर बात करें तो मिजोरम में हर महिने विधायकों को 47,000 सेलरी मिलती है, असम के विधायकों को 42,000 हर महिने सेलरी दी जाती है, मडीप जम विधायकों को सेलरी मिलती है हर महिने, त्रिपुरा में हर महिने सिर्फ 34,000 सेलरी मिलती है। इस सेलरी के लावा विधायकों को कई अन्य सु विधाय भी मिलती हैं। जैसे कि यूपी में एक विधायक को विधायक निधी के रूप में 5 साल के अंदर 7.5 करूर रुपए खर्च करने के लिए मिलते हैं। विधायक के पास ये अधिकार भी होता है कि वह अपने शेत्र में पानी की समस्या के समाधान के लिए 5 साल में 200 हैंड पंप भी लगवा सकता है। जबकि एक पंप लगवाने का खर्च लगबग 50,000 रुपए आता है। इसके लावा रहने के लिए सरकारी माकान, मेडिकल सुविधा, यात्रा भत्ता, एक व्यक्ती के साथ ट्रेन में फ्री यात्रा और कारिकाल खत्म होने के बाद विधायकों को हर महिने 30,000 रुपए पंशन मिलती है। तो अब तो आप समझ गए होंगे कि इन विधायकों को कितनी ज्यादा सुविधाय मिलती हैं, हlalki अलग-अलग राज्यों में ये सुविधाय अलग-अलग भी हैं। आपको बता दें कि कुछ राज्यों के विधायकों के सेलरी और भत्ते की जानकारी में कुछ बदलाव भी हो सकता है क्योंकि समय समय पर ये बदलाव होते भी रहते हैं फिलाल इस खबर में इतना ही ज़्यादा ब्रेट्स के आप बने रहें वन इंडिया हिंदी के साथ